तो वाइस पिछली वीडियो में जैसे कि मैंने आपको बताए था कि आप अपने फोन रेडिमी 8a dual को कैसे फॉर्माट कर सकते हैं और तो आज की वाली वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने फोन को फॉर्माट के बाद सेट अप कर सकते हैं सबसे पहले आपको Choose Language में जो आपको लेनी हो तो ले सकते हैं तो मैं लोगा English, India उसके बाद आपको arrow पे लिख कर देना है फिर आपकोorigin सेलेक्ट करेगा तो आप लोग किसी कंड्री के सेलेक्ट कर सकते हैं तो मैं यहां पर एंडिया ले रहा हूं फिर सेटिंग रिजन लिख के आएगा इसे उसके बाद टर्म्स और कंडिशन्स लिख के आएगा अगर आपको पढ़ना हो तो पढ़िएगा वर्ना रहने देजेगा फिर आपको एरो पर क्लिक करना है उसके बाद आपको नीचे स्लाइड करना है और आपको यहां पर एक और मिलेगा आई हाव रीड एन एग्री टू दे यूजर अग्रिमेंट एंड प्राइवेसी पॉलिसी तो आपको इस पर भी टिक कर देना है उसके बाद आपको ब्लू टिक पर क्लिक करना है चेकिंग पर सिम कार्ड करेगा अगर आपके पर सिम कार्ड हो तो आप वो कर सकते हैं वारना अगर आपके फोन में ना हो तो आप ब्लू इस पर आरो पर टिक कर सकते हैं तो यहां पर अपने वाइफाई को आप कनेक्ट कर सकते हैं फोन से तो मैं बाद में करूंगा या तो करके दिखाई देता हूं आप लोगों को तो पासवर्ड में आप लोगों को डाल के दिखाता हूं तो पासवर्ड डालने के बाद आपको connect के बटन पे क्लिक करनेना है connect हो जाएगा तो फिर आपको blue arrow पे क्लिक कर देना है फिर से लिखेगा आपको checking for updates this may take a few minutes थोड़ी दिर बाद आपको checking for updates के नीच installing updates लिख्या जाएगा उसके बाद copy apps and data अगर आपको करना हो तो कर सकते हैं वरना don't copy कर देता हूं मैं next पे क्लिक कर देता हूं तो bring your data from लेकिन मुझे नहीं करना है तो don't copy कर देता हूं फिर सापको just a second लिख्या जाएगा फिर चेक इन इंफो लिखेगा आपको अपने इमेल से sign in करना तो कर सकते हैं पर अभी मैं नहीं कर रहा हूं तो आपको इमेल डालने के बाद आपको दिखाएगा password डालने के लिए तो मैं password भी डाल देता हूं जल्दी से आपको password डालने के बाद next पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको ऐसे लिख्या जाएगा आपको वहां से अग्री करना पड़ेगा अपने दूसरे फोन से अपने इमेल को बनाया होगा उसके बाद आए अग्री को प्लिक करना है फिर आपको ऐसे लिख्या जाए getting account info फिर आपको google services ऐसे लिख्या जाएगा और फिर आपको नीचे स्लाइड करना है उसके बाद एक दम नीचे तक आपको अगर पढ़ना तो पढ़ सकते वरना accept दबा दी जाएगा continue setup keep going to your phone fully setup और leave now and get a reminder to finish later continue कर देना है उसके बाद just a second लिख्या जाएगा उसके बाद ऐसे लिख्या दाएगा the new way to talk to google फिर आपको नीचे स्लाइड करने उसके बाद turn on कर देना है और उसके बाद आप देख सकते हैं yes I am in कर देना है teach your assistant to recognize your voice फिर आपको अगरी कर देना है उसके बाद आपको just a second लिख्या जाएगा और उसके बाद आप आपको देखने के लिए जाएगा इसा page anything else तो आप setup a few more things now और find them later in settings change font size change wallpaper आप यह सब भी कर सकते हैं पर मैं अभी नहीं कर रहा हूं तो new thanks कर जाते हैं adding the finished touches this may take a few minutes और इसके बाद आपको अपने जिस screen का password है वो रख सकते हैं या तो मैं अभी रख लेता हूं तो मैं डालूंगा password इसके बाद आपको अपने password डालना है जो आपने को password डालने के बाद आपको इस blue arrow पे क्लिक कर देना है additional setting में automatic system सारी चीज़े देखने के लिए मिल लेंगी फिर arrow पे क्लिक करना है मैं don't agree कर दे रहा हूं आप agree कर सकते हैं उसके बाद को blue पे क्लिक करना है तो आप ड्रॉवर वाला भी कर सकते तो मैं यहीं कर रहा हूं setup complete लिख्याएगा you're ready to rock फिर आपको इस पे क्लिक करना है loading apps लिख्या जाएगा तो आपको ऐसे just a second लिख्या जाएगा उसके बाद आपका फोन है वो फिर से नया हो जाएगा तो गैज आज की स्वाली वीडियो में इतना ही मिल तक लिए वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत and thanks for watching टोड़िए एएड़िए झाल झाल झाल